अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों, सब लोगों ने बचपन में बेल्टें तो बहुत खाई होंगी और बहुत सारे लोग इसको इस्तेमाल भी करते हैं। लोग ऑफ़िस जाने के लिए पैंटों में इस्तेमाल होती हैं बेल्टें। आज मैं इनको आपको भी बनाने का तरीका दिखाता हूँ। देखें बड़े बड़े चमड़ा के पीस होते हैं, उसको ला के छोटे छोटे पीसों में तकसीम किया जाता है। ऐसे वो सामने आपको छोटे छोटे पीसों में तकसीम कर रहा है। फिर उनको ऐसे उनके साथ सफाई की जाती है, बराबर किया जाता है उनको। ऐसे वो भाई आगे रख के इसको एक शेप जो सी है एक एक साइड को बराबर कर रहा है। इनको बराबर करने के बाद इनकी सफाई साइडों के ऊपर सफाई लगाई जाती है, जिससे इसकी साइडों पर शाइन आ जाती है। फिर इसके नीचे वाले हिस्से को भी प्लेन किया जाता है। उसके बाद इसके साइडों पर ये कलर नहीं है, इसको पॉलिश कहते हैं। ये पॉलिश की जाती है सारे साइडों पर, ताकि इसकी बेल्ट के हर एक हर एक पीस तरफ शाइन आ जाए। तो इस तरह बेल्ट को तैयार किया जाता है। फिर बारी आती है इसके ऊपर शाइन शाइनर लगाने की। नीचे वाली साइड पे भी शाइनर लगाया जाता है ताकि वो ख़राब ना हो बेल्ट जल्दी। फिर इसको एक मशीन से गुजारा जाता है इसकी और शाइनिंग के लिए, इसकी मजबूती के लिए इसको एक मशीन से गुजारा जाता है। फिर इसके होल किए जाते हैं, इसके अंदर सुराख किए जाते हैं जहाँ बेल्ट को, बेल्ट के हिसाब से। फिर इसका बक्कल तैयार किया जाता है। बक्कल को लगाने के लिए एक छोटा पीस किया जाता है, उसको फिर तैयार किया जाता है, अपना लोगो लगाया जाता है। उसके बाद इसको बक्कल को ऊपर चस्पा कर दिया जाता है। फिर ऊपर एक शापर चढ़ा के मार्केट में सेल होने के लिए ये बेल्ट अब रेडी हो गया है। ये बंडल इस तरह पहुंचता है ये दुकानदारों के पास। और ये बेल्ट bnany ka treqa आज मैंने आपको बताया है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगे हो, लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। तो ये लीजिए बन के बेल्ट तैयार हो गई है।